स्वागत है आपका प्योर पॉलिटिक्स में। राजस्थान से आने वाले ओम बिरला सत्रहवीं लोकसभा के बाद अठारहवीं लोकसभा में भी लोकसभा के स्पीकर होंगे, यानी कि एनडीए ने उन्हें लोकसभा के स्पीकर के पोस्ट के लिए उनके नाम का चयन किया, उन्होंने नामांकन दाखिल किया और एक दिन के बाद, नामांकन के बाद, हालांकि जिस तरह से Opposition ने, विपक्ष ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया है, तो उस चुनाव के बाद ये तय हो जाएगा कि ओम बिरला लोकसभा के नए अध्यक्ष होंगे। लेकिन सवाल यह है कि ओम बिरला के अध्यक्ष चुने जाने या उनके नामांकन दाखिल करने के पीछे की जो कहानी है वो क्या हमें समझाती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काम करने के स्टाइल के बारे में, और जिस तरह से BJP की संख्या, जिस तरह से जो मेजॉरिटी थी BJP की अकेले पार्टी के तौर पर, उसके घटने के बाद भी जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने को एसर्ट कर रहे हैं वो क्या कहता है आने वाले दिनों में, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तीसरे टर्म की किन रिफ्लेक्शन को, किस सिंबलिज्म को दिखाता है। तो प्योर पॉलिटिक्स में हम बात करेंगे ओम बिरला के एज ए स्पीकर और उसके जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काम करने के स्टाइल, और आने वाले दिनों में जो ढेर सारे लोगों को लगता है कि रिड्यूस नंबर के साथ नरेंद्र मोदी एक नए एकोमोडेटिव एटीट्यूड में दिखाई देंगे, क्या वो सचमुच एकोमोडेटिव नरेंद्र मोदी होंगे या जो उनकी पुरानी पॉलिसी थी माई वे या हाईवे, उसके सहारे नरेंद्र मोदी तीसरे टर्म में भी राज करते रहेंगे। तो प्योर पॉलिटिक्स में बात ओम बिरला की। दिसंबर 2023 में तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव में, यानी कि राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में BJP की जीत हुई। इन तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीनों राज्यों में न वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री बनाया, न शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री बनाया और न ही रमन सिंह को। रमन सिंह को यहां तक कि उन्हें स्पीकर के पद से सेटिस्फाई होना पड़ा, संतोष करना पड़ा। शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री से हटा करके एक नए व्यक्ति मोहन यादव की नियुक्ति हो गई। वैसे ही राजस्थान में वसुंधरा राजे सिंधिया को पद नहीं मिला, उनकी जगह भजनलाल नाम के नए फर्स्ट टाइमर एमएलए को मुख्यमंत्री बना दिया गया। किसी भी BJP या फिर जो BJP की पॉलिटिक्स को समझते हैं उनको किसी को आश्चर्य नहीं हुआ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस फैसले से, क्योंकि पिछले 10 सालों में जिन लोगों ने देखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस ब्रूट मेजॉरिटी के साथ में जिस तरह से फैसले लेते रहे हैं, उसमें ये कोई चौंकाने वाला फैसला नहीं था। शिवराज का मुख्यमंत्री उस बहुमत के बाद भी कि शिवराज सिंह चौहान ने जिस तरह से मध्य प्रदेश में BJP को सत्ता दिलाई, उसके बाद भी उन्हें मुख्यमंत्री न बनाया जाना, वसुंधरा को मुख्यमंत्री न बनाया जाना, वैसे ही रमन सिंह को किनारे करके स्पीकर बना देना, तो इसमें किसी को आश्चर्य नहीं हुआ।
वैसे ही जैसा कि पहले टर्म में, यानी कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली आए थे और उसके बाद उन्होंने देवेंद्र फडणवीस का चुनाव किया था महाराष्ट्र के लिए, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के रूप में, मनोहर लाल खट्टर का चुनाव किया उन्होंने हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में और रघुवर दास का चुनाव किया उन्होंने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में, तब भी लोगों को आश्चर्य नहीं हुआ था। तो सवाल यह है कि अब लोगों को आश्चर्य क्यों हुआ हो रहा है? जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरे टर्म में सरकार बनी और जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी जो पूरी कैबिनेट है उसमें ज़्यादातर जो पुराने मंत्री हैं उनको रिपीट किया, यहाँ तक कि सीसीएस यानी कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के जो पांच बड़े पोस्ट होते हैं उसमें भी कोई बदलाव नहीं किया। राजनाथ सिंह डिफेंस मिनिस्टर के रूप में, गृह मंत्री के रूप में अमित शाह, वैसे ही विदेश मंत्री के रूप में एस जयशंकर और उसके अलावा जो वित्त मंत्री के रूप में निर्मला सीतारमन अपने पद पे कामयाब रही। लोगों को लगता था कि चूंकि राजनाथ सिंह नहीं बदले जाएंगे, अमित शाह नहीं बदले जाएंगे, एस जयशंकर भी रिटेन रहेंगे, लेकिन निर्मला सीतारमन को तो हटाने के लिए ढेर सारे लोगों को लगता था कि निर्मला सीतारमन से बेहतर वित्त मंत्री देश की कोई हो सकती है या हो सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निर्मला सीतारमन को भी नहीं हटाया। वैसे ही ढेर सारे जो मंत्री, चाहे वो धर्मेंद्र प्रधान हो, पीयूष गोयल से लेकर मनसुख मंडाविया से लेकर तमाम ऐसे मंत्री जो नरेंद्र मोदी के दूसरे कैबिनेट में थे, उन सबको प्रधानमंत्री ने तीसरे कैबिनेट में भी मौजूद रखा। तो इससे क्या संकेत मिलता है? इससे क्या आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बहुत बड़े स्टेटस क्वेस्ट हैं, यानी कि यथास्थिति बाद जो चल रहा है, या फिर अपने टीम को, जो उनकी कोर टीम है, उसको बदलने में विश्वास नहीं रखते। तो इसमें इसकी इसका जवाब, इस सवाल का जवाब आधा हाँ है और आधा ना भी है। अगर आप देखें उनके गुजरात के उदाहरण से, गुजरात के अनुभव से आप देखें कि नरेंद्र मोदी के जो उनकी कोर टीम है उसमें नरेंद्र मोदी ने कभी भी बदलाव नहीं किया, चाहे वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हो जो कैलाशनाथन गुजरात में मुख्यमंत्री के तौर पे जब नरेंद्र मोदी थे उस जमाने से जब उन्होंने शुरुआत की और आज तक कैलाशनाथन गुजरात के सीएमओ में मौजूद हैं। आनंदीबेन पटेल जो गुजरात की मुख्यमंत्री बनाई गई, वो बाद में आप देखें कि उत्तर प्रदेश की गवर्नर बना दी गई। विजय रूपानी जो एक ज़माने में मुख्यमंत्री थे, उन्हें हटाया गया क्योंकि BJP को लगता था कि उनके लीडरशिप में BJP चुनाव हार जाएगी, लेकिन बाद में उन्हें पंजाब का प्रभारी बना दिया गया। वैसे ही जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो नज़दीकी लोग रहे हैं, जो कोर टीम में रहे हैं, या प्रधानमंत्री का जिन पर ट्रस्ट रहा है, किसी भी कारण से, राजनीतिक कारण से हो, उनकी मैनेजरियल स्किल की वजह से हो या दूसरे कारण की वजह से हो, वो सब कहीं ना कहीं अपनी जगह पाते रहे हैं, बनाते रहे हैं। चाहे वो बिहार में गिरिराज सिंह हो, चाहे वो देवेंद्र फडणवीस हो, चाहे वो मनोहर लाल खट्टर हो, ये सारे व्यक्ति, या फिर ब्यूरोक्रेट में आप उदाहरण ले लें, चाहे ए के शर्मा हो जो कि प्रधानमंत्री के पीएमओ में थे, बाद में वो यूपी सरकार में जाकर इस समय कैबिनेट मंत्री हैं। वैसे ही कैलाशनाथन से लेकर आप राम मंदिर न्याय ट्रस्ट के जो प्रमुख हैं उनसे लेकर तमाम ऐसे ब्यूरोक्रेट का उदाहरण है कि प्रधानमंत्री जिनके साथ काम करते हैं उनको कहीं ना कहीं प्लम पोस्टिंग देते रहते हैं। तो क्या ये कहता है कि प्रधानमंत्री स्टेटस क्वेस्ट के अलावा प्रधानमंत्री बहुत ज़्यादा बदलाव में यकीन नहीं रखते? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्रधानमंत्री बदलाव में यकीन रखते हैं और प्रधानमंत्री उन जगहों पर बदलाव करते भी हैं, चाहे वो आप गुजरात के उदाहरण से लेकर आप दिल्ली के उदाहरण को ले लें, जहां पर BJP को लगता है, जहां पर पार्टी को लगता है, जहां पर प्रधानमंत्री को लगता है कि चुनाव जीतने के लिए कपड़े बदलने जरूरी है, घर के बर्तन बदलने जरूरी हैं, तो वो सूरत नगर पालिका से लेकर दिल्ली म्युनिसिपल जो दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के जो मेंबर्स हैं, कैंडिडेट हैं, उन सबको बदल देते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि उनको हटा करके एंटी इनकम्बेंसी को धोया जा सकता है। तो BJP ने चुनाव जीतने के लिए ये सारे एक्सपेरिमेंट अपने अपने स्तरों पर किया है और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में रहते हुए उन्होंने कॉरपोरेशन के लेवल से लेकर कैबिनेट के स्तर पर, जो भूपेंद्र पटेल की पूरी कैबिनेट में जो विजय रूपानी के जो सदस्य थे उनको बदल दिया गया था, पूरी कैबिनेट नहीं हो गई थी। तो ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर, सरकार के स्तर पर प्रधानमंत्री ये बदलाव करते रहे हैं। तो फिर प्रधानमंत्री ने स्टेटस क्वेस्ट होते हुए केंद्रीय कैबिनेट में बदलाव क्यों नहीं किया? क्यों उन्होंने ओम बिरला, जो सत्रहवीं लोकसभा में स्पीकर रहे और जिनके ऊपर ढेर सारे इस तरह के विपक्ष ने एलिगेशन लगाए, आरोप लगाया कि किस तरह से उन्होंने अपने समयकाल में अनप्रेसिडेंटेड तरीके से विपक्षी सांसदों को निलंबित किया, उन्होंने कई बार लोकसभा टेलीविज़न के फीड को स्ट्रीमलाइन करने से रोका ताकि वो प्रोटेस्ट के का जो नज़रिया है वो पूरे देश के सामने न जा सके, उनको दोबारा उन्होंने लोकसभा स्पीकर के पद के लिए उन्होंने चुना। तो इसके पीछे की कहानी क्या कहती है? पहला पहला कि प्रधानमंत्री, जिस बात को हम कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री अपनी टीम में बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं करना चाहते, बदलाव नहीं करने में यकीन रखते, यानी कि जो एक कंटिन्यूटी है कि निरंतरता जो पावर स्ट्रक्चर है उसकी जो कंटिन्यूटी है उसको वो मेंटेन रखते हैं। दूसरा जो फैक्टर है कि अगर आप देखें कि पिछले पाँच सालों में जिस तरह से ओम बिरला ने लोकसभा को चलाया, जिस तरह से ओम बिरला ने लोकसभा में एक डिसिप्लिन लाने की कोशिश की, क्योंकि 2019 में सरकार के पास में, BJP के पास में प्रचंड जनादेश था, 303 सदस्यों का बहुमत था, तो उसमें BJP को कोई बहुत ज़्यादा एकोमोडेटिव यानी कि अपोजिशन के साथ में सिमेट्री बिठाने की ज़रूरत नहीं थी। और चूंकि नरेंद्र मोदी वाजपेयी एरा के कोलिशन पॉलिटिक्स के उस तरह के पॉलिटिशियन नहीं हैं जिनका उद्भव, जिनका एवोल्यूशन एक तरह से नेहरूबियन एरा से हुआ है, बल्कि वो उसके बिल्कुल उलट हैं, तो इसलिए वो कोई बहुत ज़्यादा अपोजिशन या विपक्ष के साथ में कोऑर्डिनेशन, सामंजस्य या फिर लेग रूम देने में यकीन नहीं रखते। उनकी जो पॉलिटिक्स है कि या, या तो माईवे या हाईवे, और इसलिए नंबर रिड्यूस होने के बाद भी ढेर सारे लोगों को ये लगता था कि डिप्टी स्पीकर का, का जो पद है वो प्रधानमंत्री हो सकता है विपक्ष को ऑफर कर दें, और उसके अगेंस्ट में एक जो परंपरा चली आ रही है कि सामंजस्य के साथ, कंसेंसस के साथ lok Sabha speaker का चुनाव हो, जो आज़ादी के बाद से होता रहा है, उसी तरह से 18वीं लोकसभा में भी स्पीकर का चुनाव होगा। लेकिन प्रधानमंत्री ने यह तय किया कि नहीं, डिप्टी स्पीकर का पद भी वो Opposition को नहीं देंगे और वो स्पीकर के मुद्दे पर भी, स्पीकर के कैंडिडेट के ऊपर भी, भी अगर विपक्ष सहमति चाहता है तो सरकारी यानी कि ट्रेजरी बेंचेस के टर्म्स पे ही वो सहमति बनेगी। और इसलिए विपक्ष को मजबूरन अपना कैंडिडेट खड़ा करना पड़ा सिंबोलिज्म की पॉलिटिक्स करने के लिए, साथ ही ये नैरेटिव जताने के लिए कि जो अब जो रिसर्जेंट विपक्ष है, रिसर्जेंट जो Opposition है, वो सरकार के सामने उस तरह से नहीं झुकेगा। और सरकार की जो एक तरह से जिसको कह सकते हैं, जो विपक्ष कहता है कि सरकार ने पिछले दस सालों में जिस तरह से पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को कॉर्नर कर दिया है, किनारे कर दिया है, मेंबर को सस्पेंड करके, बिल्स को वॉइस वोट से पारित करा करके बिना स्टैंडिंग कमेटी में भेजे हुए, अब वो नहीं चलेगा। तो इसलिए विपक्ष ने सिंबोलिज्म के लिए अपने कैंडिडेट को खड़ा किया है और कि ये दिखाने के लिए कि किस तरह से वो प्रधानमंत्री ने उस प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया जो वाजपेयी ने अपने ज़माने में या मनमोहन सिंह ने अपने ज़माने में डिप्टी स्पीकर का जो पोस्ट था वो BJP को दिया था, चाहे वो करिया मुंडा बने हों या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अपने पहले टर्म में एआईडीएमके के जो कैंडिडेट थे उनको ऑफर किया था। वाजपेयी ने अपने सरकार के दौरान में डिप्टी स्पीकर का पद Opposition को दिया था। तो एक तरह से उस मैसेजिंग के लिए Opposition ने अपना कैंडिडेट खड़ा किया है। लेकिन जो तीसरी बात इस इलेक्शन से यानी कि ओम बिरला के सिलेक्शन से उभरती है कि जो लोगों को लगता था कि प्रधानमंत्री आने वाले दिनों में कॉम्बैटिव कम होंगे, वो ज़्यादा एकोमोडेटिव होंगे, वो कहीं ना कहीं उसकी जो धारणा है वो टूटती दिखाई दे रही है। क्योंकि लोकसभा के पहले दिन यानी कि पार्लियामेंट के पहले दिन जिस तरह से प्रधानमंत्री ने विपक्ष के ऊपर अटैक किया, जिस तरह से उन्होंने कहा कि देश जो है वो स्लोगन नहीं सुनना चाहता है बल्कि सब्सटेंस चाहता है। आप याद करें कि जब एनडीए के भाषण में एनडीए की जो पहली बैठक हुई थी उसमें प्रधानमंत्री ने जो अपना स्पीच दिया था उसमें उन्होंने 100 से ज़्यादा बार ये कहा था कि ये सरकार एनडीए की है और एनडीए की सरकार इससे पहले भी थी। लेकिन जब पहले दिन वो लोकसभा जब कन्वीन हुआ उस मौके पर जो उन्होंने शॉर्ट स्पीच दिया उसमें उन्होंने एक तरह से Opposition के ऊपर अटैक किया। तो ये साफ दिखाता है कि आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री विपक्ष के ऊपर हमले जारी रखेंगे और सरकार सदन में भी उतनी ही हमलावर होगी, उतनी ही अटैकिंग मोड में होगी जिस तरह से वो दूसरे टर्म में या पहले टर्म में थी। शंकर अनिमेश, ThePrint. लेकिन आप हमारे YouTube चैनल को Subscribe करना ना भूलें, अपने कमेंट्स, अपने रिएक्शन लगातार हमें भेजते रहें।